Hey there, welcome back to our channel N A classroom. आज के हमारे इस वीडियो का टॉपिक है मजबूरी। मजबूरी, इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि ये वर्ड है मजबूरी, इसका मतलब इंग्लिश में क्या होता है और मजबूरी के रिलेटेड हम एक सेंटेंस भी देखेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल, मजबूरी को हम इंग्लिश में बोलते हैं कंपल्शन। कंपल्सन यानी मजबूरी। कोई भी चीज़ की मजबूरी, कोई चीज़ आपको मजबूर कर रहा है कोई काम करने से या फिर किसी चीज़ से या कोई आ, कारण से आप मजबूर बैठे हैं, उसे हम कहेंगे कंपल्शन। कंपल्सन, मजबूरी। फॉर एग्ज़ाम्पल कि आपको अब अपने फ्रेंड से बात करने से मना कर दिया गया, या तो फिर आपको कुछ जंक फूड्स खाने मना कर दिए गए तबीयत ख़राब की वजह से या फिर किसी और चीज़ से, जिस जो ये जो आ, आ रहा है, जो ये जो आपको रोक रहा है इन चीज़ों को करने से, इसे हम कहेंगे कंपल्सन। मतलब ये जो चीज़ है वो आपकी मजबूरी है, आप इन मजबूरी की वजह से वो काम नहीं कर पा रहे जो आपको करना है, उसे हम कहेंगे कंपल्शन। कंपल्सन, मजबूरी। अब ये मजबूरी के रिलेटेड हम एक सेंटेंस भी देख लेते हैं। जैसे हमारा सेंटेंस है कंपल्शन के रिलेटेड, मैं आपसे बाहर नहीं जा सकता, मेरी कुछ मजबूरी है। मैं आपसे बाहर नहीं जा सकता, मेरी कुछ मजबूरी है। I can't go out now, I have some compulsion. I can't go out now, I have some compulsion. मतलब कि अब जो ये जो लड़की है या फिर ये लड़का है वो अब बाहर नहीं जा सकता, वो दूसरे अपने फ्रेंड को बता रहा है कि अब मैं बाहर नहीं जा सकता, मुझे बाहर जाने से मना ही कर दिया है, मुझे बाहर निकलने से मना कर दिया। हो सकता है उसका एग्ज़ाम है और वो ध्यान नहीं दे रहा था, उसके मम्मी पापा ने उसको बता दिया कि अब तुम बाहर नहीं जा सकते। सो अब ये बाहर नहीं जा सकता, ये उसकी मजबूरी है, मतलब वो अब बाहर नहीं जा सकता, वो उसकी मजबूरी है, वो उसका कंपल्शन है।
सो आई होप आपको हमारे आज के इस वीडियो का टॉपिक समझ में आ ही गया होगा और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल में बने रहें।